दोस्तों, किसी भी कंट्री के मिनिस्टर हो, प्राइम मिनिस्टर हो, प्रेसिडेंट हो या फिर सेलिब्रिटीज हो, वो चाहे किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे ना हो, लेकिन वो Twitter पे ज़रूर मिल जाया करेंगे। जी हाँ, वही Twitter जिसका नाम अब एलन मस्क ने बदल के X.com रख दिया है। पिछले साल एक भारी भरकम रकम देकर एलन मस्क ने माइक्रो ब्लॉगिंग साइट Twitter को खरीद लिया और तब से एलन मस्क ने इस प्लेटफॉर्म पर एक के बाद एक इतने चेंजेस कर दिए हैं कि अब लोग Twitter को पहचान ही नहीं रहे हैं। Twitter की पहचान उसके लोगो लैरी टी बर्ड को एलन मस्क ने अब एक्स से रिप्लेस कर दिया है। साथ ही Twitter का नाम अब X.com भी हो चुका है। तो आखिर एलन मस्क ऐसा क्यों कर रहे हैं और क्या ये यूजर्स को पसंद आ भी रहा है या फिर नहीं? इसके साथ ही हम आपको ये भी बताएंगे कि Twitter का इतिहास क्या रहा है और इसके बनाने के पीछे क्या दिमाग की उपज है और इसका फ्यूचर क्या होने वाला है। इसके साथ ही हम भारत सरकार से भी जुड़ी हुई Twitter की कुछ कंट्रोवर्सीज पे बात करने वाले हैं। तो इस वीडियो में आपको Twitter और X.com से रिलेटेड वो हर एक जानकारी मिलने वाली है। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं।
For more than a decade, this guy, the blue bird logo, was synonymous with Twitter, representing the tweets posted by users all over the world. Now the company is saying bye-bye.
Musk has now rebranded the social media platform as X.
Elon Musk, it's very clear. It's X.
Hello दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हैं digitalodd. तो Twitter की शुरुआत होती है साल 2006 के फरवरी से, जब ऑडियो कंपनी के वेब डेवलपर जैक डोर्सी के माइंड में कुछ नया करने का ख्याल आया। जैक ने यह बात अपने फ्रेंड नोआ ग्लास के साथ शेयर की। नोआ ऑडियो कंपनी के को फाउंडर थे और ऑडियो एक पॉडकास्ट बनाने वाली वेबसाइट उस समय हुआ करती थी। उस वक्त जब दोनों ने इसे डिटेल में डिस्कस किया तो जैक ने बताया कि मैं एक ऐसी वेबसाइट बनाना चाहता हूँ जिसमें लोग अपना करंट स्टेटस बताएं, वो ये बताएं कि वो क्या कर रहे हैं और वो क्या सोच रहे हैं। नोआ को जैक का प्लान काफ़ी अच्छा लगा, इसलिए नोआ ने यह बात अपने फ्रेंड एवन विलियम्स को शेयर की। एवन विलियम्स ब्लॉगर डॉट कॉम के फाउंडर रहे हैं, जिसको बाद में गूगल ने खरीद लिया था। एवन ने ऑडियो में भी अपना अच्छा खासा पैसा लगाया था, लेकिन जब एप्पल ने आईट्यून्स में पॉडकास्टिंग लॉन्च कर दिया तो ऑडियो की मार्केट में हालत काफी खराब हो गई और वो घाटे में जाने लगी कंपनी। ऐसे में मजबूरन एवन को जैक और नोआ का साथ देना पड़ा और इस तरीके से Twitter बनके तैयार हुआ। जी हाँ, आज हम इसे Twitter नाम से जानते हैं, लेकिन शुरुआत में इसका नाम Twitter था। दो स्पेलिंग इसमें आई और ई कम थी पहले। Twitter का पहला ट्वीट 22 मार्च 2006 को जैक ने ही किया था। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा था, just setting up my Twitter, यानी बस अपने Twitter को मैं अभी सेटअप कर रहा हूँ। शुरुआती दिनों में इसे ऑडियो के एम्प्लॉयज ही चलाया करते थे, लेकिन 15 जुलाई 2006 को इसको ऑफिशियली वर्ल्ड वाइड लॉन्च कर दिया गया। शुरुआत में Twitter ऑडियो का ही एक पार्ट हुआ करता था, लेकिन बाद में इन्वेस्टर्स को लगा Twitter का कोई फ्यूचर ही नहीं है, इसलिए वो अपना शेयर बेचना चाहते थे। तब अक्टूबर 2006 में जैक डोर्सी, एवन विलियम्स और ऑडियो के कुछ अन्य मेंबर्स ने मिलकर ऑब्वियस कॉर्पोरेशन की स्थापना किया और ऑडियो के सारे एसेट्स खरीद लिए, जिसमें Twitter भी शामिल था। उस समय Twitter पे 5000 यूजर्स भी नहीं हुआ करते थे, जो कि आज 400 मिलियन से ज़्यादा हो चुके हैं। हालांकि Twitter के लिए यह सफ़र बिल्कुल भी आसान नहीं रहा और आपने वो कहावत तो सुनी ही होगी कि अगर जज्बा हो तो मंजिल अपने आप मिल जाती है। ऐसा ही कुछ Twitter के भी साथ हुआ। Twitter के लिए सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट 3 अगस्त 2006 को साउथ कैलिफोर्निया में आया एक अर्थक्वेक था। हालांकि ये अर्थक्वेक काफ़ी ज़्यादा हल्का था, लेकिन इस खबर के थ्रू Twitter ने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया।
इस अर्थक्वेक की जानकारी सबसे पहले Twitter के ज़रिए ही लोगों तक पहुंचाई गई। उस समय लोगों ने ट्वीट कर करके अपने इलाकों का हाल Twitter पे बताना शुरू किया था। यही वो समय था जब लोगों को माइक्रो मैसेजिंग सर्विस Twitter के बारे में पता चला कि Twitter की पावर कितनी ज़्यादा है। इसके बाद Twitter का अगला टर्निंग पॉइंट मार्च 2007 में आता है, जब टेक्सास में साउथ वेस्ट इंटरैक्टिव कॉन्फ्रेंस ने Twitter की पॉपुलैरिटी को ज़मीन से आसमान तक पहुँचा दिया। उस समय Twitter के स्टाफ ने बहुत ही चालाकी से इस कॉन्फ्रेंस हॉलवेज में दो साठ इंच की प्लाज्मा स्क्रीन लगा दिया, जो कि Twitter के मैसेजेस की स्ट्रीमिंग कर रही थी। जब भी कोई मैसेज करता तो वो स्ट्रीमिंग वहाँ पे इतने बड़े स्क्रीन पे दिखाई जाती थी। कॉन्फ्रेंस में आने वाले सैकड़ों लोग ट्वीट करते थे और स्क्रीन पर रियल टाइम अपडेट होता था, जिससे Twitter एक दिन में करीब बीस हज़ार ट्वीट होते थे। 12 मार्च 2007 को यहाँ पे साठ हज़ार से ज़्यादा ट्वीट किए गए। इस कॉन्फ्रेंस के बाद Twitter को एक दुनिया में बड़ी पहचान मिल गई और साल 2008 तक हर दिन Twitter में करीब तीन लाख ट्वीट किया जाने लगा, जो कि साल 2010 की शुरुआत में बढ़ के करीब पाँच करोड़ ट्वीट पर डे हो चुका था। Twitter ने केवल उन लोगों के बीच हिट हो गया जो फ्रेंड्स के साथ मैसेजेस शेयर करना चाहते थे, बल्कि ये कंपनियों के लिए एडवर्टीजमेंट करने का और कस्टमर के साथ इंटरेक्ट करने का भी एक आसान सा प्लेटफॉर्म बन चुका था। लेकिन अभी तक Twitter को वो मुकाम हासिल नहीं हुआ था जिस वजह से वो आज की डेट में जाना जाता है। उसको वो मुकाम मिलता है 2010 के दिसंबर में, जब ट्यूनीशिया के एक शहर में मोहम्मद बौजीजी नाम के एक शख्स के फल के ठेले को म्यूनिसपैलिटी ने जब्त कर लिया। अगले दिन जब बौजीजी अपना ठेला मांगने म्यूनिसपैलिटी गया तो वहाँ पे उस पर रिश्वत मांगी गई। इस गरीब आदमी के पास ऑफिशियल्स को देने के पैसे नहीं थे और इस गरीब आदमी ने खुद को आग लगा के आत्महत्या कर लिया। उस समय किसी ने इस घटना को वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड कर दिया, जहाँ यह वायरल हो गया। बस फिर क्या था, इसका प्रोटेस्ट पूरे देश में फैल गया और लोगों ने तीन मीडियम सबसे ज्यादा इस समय यूज किए, फेसबुक, Twitter और यूट्यूब। इन तीनों ही मीडियम के थ्रू लोगों ने अपना प्रोटेस्ट जताना शुरू किया। धीरे धीरे ये विरोध प्रदर्शन ट्यूनीशिया से आगे बढ़कर मिडिल ईस्ट के कुछ देशों तक पहुँच गया और इससे सरकारें भी गिर गई। उस समय एक प्रोटेस्टर ने कहा था, हम फेसबुक का इस्तेमाल प्रोटेस्ट का समय तय करने के लिए, Twitter का इस्तेमाल प्रोटेस्ट को कोऑर्डिनेट करने के लिए और यूट्यूब से अपनी स्टोरी दुनिया तक पहुँचाने के लिए कर रहे हैं। इस पूरी घटना से Twitter को इतना फायदा हुआ कि इस पूरी घटना को Twitter रिवोल्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। वेल, लोगों का Twitter की तरफ अट्रैक्ट होने का एक रीजन ये भी है कि Twitter एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि शुरुआती दिनों से अब तक जैसा था वो बिल्कुल वैसा ही है आज भी। Twitter पे आज भी रिटर्न कंटेंट का ही बोलबाला है, या हर एक इंसान एक क्रिएटर है। शायद यही कारण है कि Twitter ने कुछ ही सालों में पूरी दुनिया में अपने झंडे गाड़ दिए और लोगों को पता चल गया Twitter किस चिड़िया का नाम है। खैर, चिड़िया से याद आया, Twitter का लोगो भी कुछ समय पहले तक एक चिड़िया ही थी और वही Twitter की सबसे बड़ी पहचान भी थी, जिसे आर्टिस्ट मार्टिन ग्रेसर ने डिजाइन किया था। लेकिन अब Twitter का लोगो बिल्कुल बदल चुका है और इसको बदलने वाले कोई और नहीं, Twitter के नए ओनर एलन मस्क ही हैं। दुनिया के सबसे अमीर शख्स एलन मस्क ने अक्टूबर 2022 के अंत में 44 बिलियन डॉलर यानी करीब लाख करोड़ रुपए में Twitter को खरीद लिया था। लेकिन बहुत लोग का ऐसा मानना है कि Twitter को खरीदना एलन मस्क की एक मजबूरी थी। ये क्यों था, आइए इसको समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, इकतीस जनवरी 2022 को एलन मस्क ने Twitter के सबसे पहला शेयर खरीदना शुरू किया और इसके बाद लगातार वो Twitter के शेयर्स खरीदते रह गए। 14 मार्च तक एलन मस्क के पास करीब 5% से ज्यादा Twitter के शेयर हो चुके थे। लेकिन एलन मस्क अभी रुके नहीं थे, वो लगातार Twitter के शेयर खरीदते रहे और 4 अगस्त तक एलन मस्क के पास करीब 9.2% Twitter के शेयर्स हो गए थे और वो दुनिया के सबसे बड़े Twitter के लार्जेस्ट शेयर होल्डर थे। जब ये बात पूरी दुनिया के सामने आई तो Twitter के शेयर के प्राइस बढ़ने शुरू हो गए और इसके अगले ही दिन यानी 5 अप्रैल को Twitter का बोर्ड एलन मस्क को सीट ऑफर करता है, जिसे एलन मस्क एक्सेप्ट भी कर लेते हैं। लेकिन एलन मस्क Twitter का बोर्ड नहीं ज्वाइन करना चाहते थे। उस पर उन्होंने क्या कहा, आइए समझते हैं। Twitter में इन्वेस्टमेंट करने के बाद उन्होंने कहा कि मुझे रियलाइज हुआ कि कंपनी अपने करंट फॉर्म में न तो आगे बढ़ेगी और न ही कोई सोशल इम्पेरेटिव को पूरा कर पाएगी। Twitter को एक प्राइवेट कंपनी के रूप में अब बदलने की जरूरत हो चुकी है। फिर आता है 14 अप्रैल 2022 का दिन, जब एलन मस्क Twitter को खरीदने के लिए 44 बिलियन डॉलर का ऑफर करते हैं। यानी हर शेयर के लिए एलन मस्क को कंपनी के शेयर होल्डर को करीब 54.2 डॉलर देने थे। Twitter का बोर्ड 25 अप्रैल को इस ऑफर को एक्सेप्ट कर लेता है, पर साथ में यहाँ पे यह भी शर्त रखी जाती है कि एलन मस्क अगर इस डील से पीछे हटते हैं तो उन्हें एक बिलियन डॉलर की टर्मिनेशन फीस देनी होगी और एलन मस्क भी इस शर्त के लिए बिल्कुल तैयार हो जाते हैं। लेकिन ये डील जितनी आसान लग रही थी उतनी आसान थी नहीं, क्योंकि 13 मई को एलन मस्क ने Twitter की इस डील को होल्ड पे डाल दिया। जब उनसे इसका रीजन पूछा गया तो उनका कहना था कि Twitter ने अपने प्लेटफॉर्म पर बोट्स की संख्या के बारे में जानकारी नहीं दी है, इसलिए मुझे जांच पड़ताल करने के लिए थोड़ा और समय चाहिए। लेकिन इसके बाद 8 जुलाई को एलन मस्क अपने Twitter डील को टर्मिनेट कर देते हैं, जिसके रिस्पॉन्स में Twitter एलन मस्क के ऊपर कोर्ट केस कर देता है। 29 जुलाई 2022 को मस्क भी Twitter पर जानकारी पब्लिक नहीं करने का आरोप लगाते हुए Twitter पर रिवर्स केस कर देते हैं। वो Twitter पर स्टेक होल्डर्स को बॉट्स के बारे में गुमराह करने का भी आरोप लगाते हैं, लेकिन इससे Twitter की इमेज पर कोई भी डेंट नहीं पहुंचता है और अंत में 27 अक्टूबर 2022 को एलन मस्क को Twitter खरीदना ही पड़ता है मजबूरी में, क्योंकि उन्हें पता था कि अगर वो Twitter की डील को कैंसिल करते हैं तो उन्हें वो टर्मिनेशन फी देनी पड़ेगी एक बिलियन डॉलर रुपए की, जो कि उनके लिए एक बड़ा नुकसान साबित हो सकता था। खैर, Twitter की कमान संभालने के बाद मस्क ने पहले दिन से ही Twitter में चेंजेस करने शुरू कर दिए। लोगो और नेम को चेंज करने के अलावा उन्होंने कंपनी की मैन पावर को घटाया, फ्री में मिलने वाले ब्लू टिक को भी उन्होंने रिमूव कर दिया। इसके अलावा मस्क ने Twitter पर ब्लू टिक सब्सक्रिप्शन सर्विस भी लॉन्च कर दिया। फिलहाल Twitter ने अपना ad revenue sharing programme launch किया है। इसका मतलब यह है कि जब भी क्रिएटर कोई भी पोस्ट करेंगे तो उसके बदले कंपनी को जो भी रेवेन्यू मिलेगा उसमें से कुछ हिस्सा क्रिएटर्स को भी यहाँ पे दिया जाएगा, जैसा कि यूट्यूब भी किया करता है और कई सारे और प्लेटफॉर्म भी करने की कोशिश कर रहे हैं। रेवेन्यू पाने के लिए कंपनी क्रिएटर्स के ट्वीट के रिप्लाई में ऐड देगी और उसके बदले में क्रिएटर्स को पैसा मिलेगा। मुझे पता है कि आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे कि एलन मस्क आखिर इसके साथ करना क्या चाहते हैं, क्या वो लोगों की भलाई करना चाहते हैं, वो क्रिएटर्स के लिए एक प्लेटफॉर्म बनाना चाहते हैं? तो इसका जवाब है शायद नहीं। एक्चुअली Twitter को खरीदने को लेकर खुद एलन मस्क ने दो ऑब्जेक्टिव बताए हैं।
फर्स्ट, Twitter को फ्रीडम ऑफ स्पीच का एक प्लेटफॉर्म बनाना है। सेकंड, Twitter से स्पैम अकाउंट को एलिमिनेट करना है। वैसे क्या आपको सच में लगता है कि एलन मस्क हमारे फ्रीडम ऑफ स्पीच पे ध्यान दे रहे हैं या वो खुद की फ्रीडम ऑफ स्पीच बचाना चाहते हैं? अगर आप गौर फरमाएंगे तो आपको पता चलेगा कि Twitter पर एलन मस्क से करीब 8 करोड़ से ज़्यादा फॉलोअर्स हैं और इन फॉलोअर्स का इस्तेमाल वो बहुत ही चालाकी से अपने ब्रांड को प्रमोट करने में किया करते हैं। जहां किसी दूसरी कंपनी को अपनी गाड़ी की एडवर्टाइजिंग करने में 1 लाख से ऊपर का खर्चा आता है, वहीं एलन मस्क की टेस्ला की एडवर्टाइजिंग का खर्चा मात्र पचास रुपए से भी कम आता है एलन मस्क को। एलन मस्क बिल्कुल फ्री में Twitter पर अपने 8 करोड़ फॉलोअर्स के बीच Twitter का गुणगान बखारते रहते हैं, जिससे टेस्ला की फ्री में पब्लिसिटी हो जाती है। लेकिन क्या होता अगर एलन मस्क का अकाउंट किसी दिन Twitter ने बैन कर दिया होता? ऐसा पॉसिबल है, क्योंकि अगर आप डोनाल्ड ट्रंप का एग्जाम्पल भी ले लीजिए तो कुछ समय पहले डोनाल्ड ट्रंप का अकाउंट भी Twitter ने बैन कर दिया था। कहीं अगर एलन मस्क का अकाउंट भी किसी ट्वीट की वजह से Twitter बैन कर देता तो टेस्ला की पूरी मार्केटिंग डिस्ट्रीब्यूशन कोलैप्स हो जाती और एलन मस्क को इसका अच्छा खासा नुकसान भी उठाना पड़ता। ऐसा न हो इसलिए ही एलन मस्क ने Twitter की कमान अपने हाथ में ले ली। एलन मस्क एक तरह से पूरी Twitter को कंट्रोल करना चाहते थे और हर दिन Twitter पर होने वाले चेंजेस इस बात की ओर इशारा भी करते हैं। ऐसे में ये देखना काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है कि आने वाले दिनों में एलन मस्क इसमें क्या-क्या और चेंजेस करने वाले हैं। लेकिन दोस्तों, Twitter की कंट्रोवर्सीज भी काफी शानदार है और भारत सरकार के साथ भी इनकी कई बार कंट्रोवर्सीज हो चुकी हैं। Twitter और इंडियन गवर्नमेंट के बीच की विवाद की शुरुआत साल 2021 में हुई थी, जब गवर्नमेंट की ओर से नए IT के नियम का अनाउंसमेंट किया गया था। इस समय पूरे देश में किसान आंदोलन चल रहा था और गवर्नमेंट की गाइडलाइन के मुताबिक सभी सोशल मीडिया कंपनीज को 3 महीने के अंदर नए IT नियमों को मानना था। एक्चुअली इन गाइडलाइन में social media platform, OTT platform और digital पब्लिकेशन पर पब्लिश होने वाले कंटेंट के लिए कंपनियों को जिम्मेदार बताया गया था। यानी किसी भी प्लेटफॉर्म पर लोग क्या लिखते हैं इसकी जिम्मेदारी उस प्लेटफॉर्म की होगी और Twitter ने इसे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का वायलेशन बोला था। इंडियन गवर्नमेंट के साथ Twitter की एक कंट्रोवर्सी उस समय भी काफी खास चर्चा में रही जब Twitter ने अपनी वेबसाइट पर लद्दाख और जम्मू कश्मीर को एक सेपरेट कंट्री बता दिया था। उस वक्त Twitter के मुताबिक लद्दाख और जम्मू एंड कश्मीर इंडिया का पार्ट नहीं है। हालांकि जैसे ही भारतीय सरकार ने इस पर ऑब्जेक्शन किया, तुरंत Twitter ने अपनी इस गलती को सुधार लिया था। इसके अलावा Twitter ने इंडिया के वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू के Twitter अकाउंट से भी ब्लू टिक हटा दिया था। जब इस बात पे काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी हुई तो Twitter ने उनका ब्लू टिक वापस कर दिया और कहा कि वो काफी टाइम से Twitter पे इनएक्टिव थे, जिस वजह से उनका ब्लू टिक हटाया गया था। सिर्फ यही नहीं, Twitter ने तो एक बार आरएसएस चीफ मोहन भागवत के अकाउंट से भी ब्लू टिक हटा दिया था। साथ ही एक बार Twitter ने बीजेपी प्रवक्ता संबित पात्रा के ट्वीट को मैनिपुलेट का लेबल लगा दिया था। इतना ही नहीं, Twitter ने तो फॉर्मर IT minister Ravishankar Prasad के अकाउंट को भी लॉक कर दिया था। इसके साथ ही उन्होंने एक बार राहुल गांधी के अकाउंट को भी सस्पेंड कर दिया था, लेकिन बाद में उसे उन सस्पेंशन को हटा दिया गया था। इतना सब कुछ जानने के बाद अगर आपको लगता है कि Twitter की सारी कंट्रोवर्सी इंडिया में ही है तो ऐसा नहीं है। Twitter की कंट्रोवर्सीज हर एक कंट्री के साथ चला करती है। दूसरे देशों में भी Twitter ने कई ऐसे फैसले लिए हैं जिस पर बढ़ चढ़ के विवाद हुआ है, जिसमें से एक डोनाल्ड ट्रंप के Twitter अकाउंट को ब्लॉक करना शामिल था। Twitter ने साल 2022 में former US president Donald Trump के Twitter अकाउंट को ब्लॉक कर दिया था।
हालाँकि जब Twitter की कमान दोबारा एलन मस्क के पास आई तो उन्होंने फिर से उनके अकाउंट को एक्टिव कर दिया। तो दोस्तों, Twitter पहले जैसा था, आज वो बिल्कुल बदल चुका है। पहले Twitter के मोस्टली फीचर्स फ्री हुआ करते थे, लेकिन आज वो सब कुछ पेड हो चुके हैं। इसके अलावा Twitter ने ट्वीट डेक में भी कई सारे चेंजेस कर दिया है। यहाँ ये कहना गलत नहीं होगा कि एलन मस्क ने माइक्रो ब्लॉगिंग सेक्टर में Twitter के मोनोपोली का फायदा उठाने की पूरी कोशिश किया है, लेकिन अब शायद उनके इरादे कामयाब न हो पाए, क्योंकि यहाँ पे मार्केट में एक नया प्लेयर आ गया है जिसका नाम है थ्रेड्स। यहाँ जिन लोगों को थ्रेड्स के बारे में नहीं पता है उन्हें मैं बता दूं, मेटा ने Twitter की तरह एक ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम है थ्रेड। ये इंस्टाग्राम पे बेस्ड ऐप है। थ्रेड बिल्कुल माइक्रो ब्लॉगिंग साइट Twitter की तरह ही है, जो भारत में भी लॉन्च हो चुका है। इसमें 500 कैरेक्टर और 5 मिनट तक का वीडियो सपोर्ट है, जो कि Twitter के कंपैरिजन में काफी ज्यादा है। इसके अलावा थ्रेड्स के सभी फीचर हमें बिल्कुल फ्री में मिल जाते हैं। ऐसे में यह माना जा रहा है कि आने वाले समय में थ्रेड Twitter के सामने एक बड़ा कंपटीटर बन जाएगा और Twitter बहुत सारे अपने यूजर्स लूज कर सकता है और वो सब थ्रेड्स पे जा सकते हैं। हालांकि रिसेंट डेज में आपको ये भी दिख रहा होगा कि थ्रेड लोगों को ज्यादा पसंद नहीं आ रहा है, लेकिन अभी ये ऐप लॉन्च हुआ है और इसको लॉन्च करने वाले मार्क जुकरबर्ग हैं, तो उनको इसका काफी सालों का एक्सपीरियंस है कि एक नए ऐप को किस तरीके से लोगों के बीच में ले जाया जाता है। आज Twitter को इसका बड़ा नुकसान नहीं हो रहा है, लेकिन आने वाले टाइम में अगर थ्रेड्स ऐसे ही रहा तो वह Twitter को बड़ी टक्कर दे सकता है। आप कमेंट ऑप्शन जरूर लिख के बताइएगा कि आने वाले समय में ऐसा क्या होने वाला है कि Twitter ज़्यादा फेमस रहेगा या फिर थ्रेड रहेगा, या Twitter के थ्रू एलन मस्क और क्या मार्केट में करना चाहते हैं। आपको ये वीडियो कैसे लगी आप कमेंट ऑप्शन जरूर लिख के बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन प्रेस करिएगा।